नमस्कार, मैं हूं एम राजा और आप देख रहे हैं DBN NEWS. दिन भर की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। अलीनगर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी अंजू कुमारी ने दो आंगनबाड़ी केंद्रों का किया निरीक्षण, कई खामियां आई सामने। अलीनगर सीडीपीओ अंजू कुमारी सोमवार को प्रखंड क्षेत्र के दो आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण किया, जिसमें रामपुर उदय मध्य केंद्र संख्या 114 व उदय पूरब केंद्र संख्या सात का निरीक्षण किया गया। इस संबंध में अंजू कुमारी ने बताया कि केंद्र संख्या 114 पर मात्र 15 बच्चा था, एक के पास भी ड्रेस नहीं था। इतना ही नहीं, उक्त केंद्र की सहायिका भी बिना ड्रेस की थी, जो काफी खेद का विषय है। आगे बताता चलूं कि रामपुर उदय मध्य का आंगनबाड़ी केंद्र उप केंद्र नहीं, ये फुल फिल केंद्र है, जहां 40 बच्चे की मान्यता है। ऐसे में निरीक्षण में मात्र 15 बच्चे की उपस्थिति पर सवालिया निशान खड़ा उठना तो लाजमी है। अलीनगर में दिव्यांग बच्चों के जांच को लेकर 21 नवंबर को कैंप का आयोजन। बिहार शिक्षा परियोजना शिक्षा भवन करमगंज दरभंगा राज्य परियोजना निदेशक बिहार शिक्षा परियोजना परिषद पटना के पत्रांक नवासी सौ चौदह दिनांक उन्नीस दस उन्नीस के आलोक में समावेशी शिक्षा प्रभाग अंतर्गत तीन वर्ष से 18 वर्ष के सभी प्रकार के दिव्यांग बच्चों के जांच के लिए शिविर का आयोजन निम्न समय तालिका के अनुसार पूर्वाह्न साढ़े दस बजे से अपराह्न पाँच बजे तक किया जाना है, जिसमें आपको जांच एवं कैंप में सहयोग हेतु प्रतिनियुक्त किया गया है। इसी को लेकर अलीनगर में 21 नवंबर 2019 को कुमारी प्रियंका रानी ऑडियोलॉजिस्ट को प्रतिनियुक्त किया गया है। आगामी 20 नवंबर 2019 को अलीनगर स्वास्थ्य केंद्र में मिशन इंद्रधनुष को लेकर वर्कशॉप का आयोजन। प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अलीनगर ने अपने लेटर नंबर तीन सौ चौवन दिनांक सोलह ग्यारह उन्नीस के माध्यम से बाल विकास परियोजना पदाधिकारी अलीनगर को एक पत्र निर्गत किया है, जिसमें 2 दिसंबर 2019 से प्रारंभ हो रहे सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान 2.0 के सफलता हेतु वर्कशॉप के संबंध में लिखा है। इस आलोक में लिखा गया है कि दिनांक बीस ग्यारह उन्नीस दिन बुधवार समय 11 बजे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अलीनगर के सभागार में सभी सेविकाओं का वर्कशॉप आहूत की गई है, जिसमें भाग लेना सुनिश्चित समझे। इसकी प्रतिलिपि असैनिक शल्य चिकित्सक सह सदस्य सचिव जिला स्वास्थ्य समिति दरभंगा को सादर सूचनार्थ समर्पित की गई है।
मिशन इंद्रधनुष की तैयारी में जुटे पदाधिकारी, छूट रहे हैं पसीने। मिशन इंद्रधनुष की तैयारी जोरों पर चल रही है। सभी लोग इसकी सफलता को लेकर लगातार प्रयास कर रहे हैं। इसको लेकर सोमवार को अलीनगर स्वास्थ्य केंद्र में प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर बिमलेश प्रकाश, स्वास्थ्य प्रबंधक संजय कुमार, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी अंजू कुमारी, अलीनगर थाना से धीरज कुमार, बीसीएम अनीता देवी ने इस पर विशेष चर्चा किया। अंकेक्षण दल पहुंची हरियट। स्वच्छता अभियान के तहत बनी शौचालय, जन वितरण प्रणाली विक्रेता, प्रधानमंत्री आवास योजना एवं मनरेगा के कार्यों का निरीक्षण किया। अंकेक्षण टीम पंचायत की एक एक बिंदु पर बारीकी से निरीक्षण किया। फिलहाल अंकेक्षण टीम की तरफ से अभी कोई जानकारी प्राप्त नहीं हो पाई है। विश्वसनीय सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अंकेक्षण टीम पकड़ी, धमवारा, धमसायन व हरियट पंचायत के विभिन्न पीडीएस दुकान, मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना एवं शौचालय का निरीक्षण किया है। सामुदायिक साधन सेवी प्रशिक्षण कार्यक्रम सोमवार को जीविका के माध्यम से अलीनगर पुराने प्रखंड कार्यालय एस जी एस वाई भवन में दो दिवसीय गैर आवासीय सामुदायिक प्रशिक्षण कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया। इस प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य प्रखंड के छूटे हुए परिवार को जीविका समूह से जोड़ना है। प्रशिक्षक मुकेश कुमार पासवान एवं अरुण कुमार शाह के द्वारा ये जानकारी दी गई है।